नमश्चार दोस्वं, आप शबी का बहुत भहुछ वागते दोस्वं, आप शबी को बता दे कि या फिर आपके घर परिवार की पीछे लग गई है यह चुडेल जिया दोस्वं, अम आप शबी को बता दे कि शमे रहते हो जाएं शावधान वरना ये आपके घर को भी बरबाद करशकता है ये दोस्तों हम आप शुबी को बता दे कि आने वाले शुमे में अब इनका खेल खत्म होने वाले हैं तो दोस्तों आज को यह विडियो आप शुबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पून और बहुत ज़्यादा भागी शाली रहने वाली है तो दोस्तों आप इने बिल्कुल भी मिशना करें और सुरूस लेकर अंत तक जरूर देखिएगा यह दोस्तों आप शुबी को बता दे कि व्यक्ति जब अपने जुनकाल में आगे बढ़ने लगते हैं लोगों से अलग करने लगते हैं जब आप अपने जुनकाल में आगे बढ़ने लगते हैं तो दोस्तों लोग आपसे कही ने कही जरूर जलते हैं और इतनी हद तक जलते हैं इतने हद तक आपको नीचे गिराने का प्रयाश करते हैं कि कह नहीं शक्ते हैं और दोसों उसके बाद वो लोग जब कुछ कर नहीं पाते तो तांतरिक विद्याओं का इस्तुमाल करते हैं पिछले कई दिनों शे आपने देखा है कि आपके कारे बनते बनते बिगड़ रहे हैं, जिन कारियों में आपको मन लगता था, उन कारियों में भी आपको मन लहीं लगने लगा है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप अंत तक दिखिएगा, कि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि केशे आप इनकी पहचान कर सकते हैं, शाते केशे आप इनसे बच सकते हैं, इनको पने जिन काल से केशे बाहर निकाल सकते हैं, शबी महतुन जानकानिया इस वीडियो में हैं, तो दोस्तों वीडियो को सुरूर से ये लेकर अंत तक जरू देखेगा उश्य पहले करते हैं सबसे पहले के पहचान केश्क पहुपर कोई चुड़ें है या पिर कोई एशा तंत्र क्रियाएं किये हैं जिनके करणा आपका जीवन बिल्कूली धौस्त होने जा रहा है जो दोसों आप शुबी को बता दे कि जब व्यक्ति की जुनकाल में ऐसे गटनाई होती है तो दोसों और उनका मन बहुत ज़्यदा परिशान हो जाता है उन्हें लगने लगता है कि अब हम कोई भी कार करने शक्ति यह कार हमारे मस्तिक्त से बाहर है कि दोसों उनके जुनकाल में किसी और का ही शाया है जो कि वाश में परभाव डालते हैं शाथि आपको बता दे कि ऐसे समय में कि व्यक्ति बहुत ज़्यदा परिशान होने के शांत साथ कुछ और गलत कार भी कर देते हैं जो कि उनके लिए बहुत ज़्यदा नुक्शान कारग होते हैं जया दोसों हम आज आप शिपक्ति की जुनकाल में एशे हरमous donut होते तो सभिय के शाथ रहना और परश logr नहीं करत कि उनके परिवार के पीछे किसी का शाया तो जरूर है तब दोस्तों ऐसी गठनाई हुई है ऐसे कि दिये कलाप हो रहे हैं लेकिन दोस्तों बड़े लोग भी क्या करेंगे जब बड़े लोग कोई भी डॉक्टर को भी दिखाएंगे तो दोस्तों वहां की रिपोर्ट आती ह है कि आपके बच्चों की उपर या पिआपके शद्अश चया कोई नहीं है डी पोर्ट तो बिल्कुल उचह आने लगते हैं तो दोस्तों इंज भी आपको चूप नहीं रहना है आपको समझ़ना है कि किसी का तो राभ शहाय आपके घर परिवार पर है तभी तो परिवार Super इतनी किलत सी हो गई है का हसता खेलता परिवार का खुशियों में जुमता परिवार इतना चुप सा हो गया है किसी का आज पास में धगड़ा होने लगता है मन बहुत जदा वर्ष में प्रिशान होता है जब शाथ बेठने वाला व्यक्ति भी आपके शाथ ने रहते यह दोस विद्याओं को वश्मे करते हैं यह दोस्तों ऐसे लोग का आपको शहरा लेना है तो अगर आप अभी यह कदम ने उठाएंगे तो यहीं चीज आकी चलकर आपके लिए बहुत यहादा खतरनाक हो सकती है बहुत यह दा सकती है शायद हो सकता है कि तब तक बहुत यहादा हो जाए तो अब बात करते हैं कि कौन से लोग हैं जो कि आपके उपर एश्य किर्याएं कर सकते हैं आखिर आपने उनका क्या भीगाड़ा है जो आपके उपर एश्य तांत्रिक विद्याएं करते हैं बोच छोड़ देते हैं यह कहें तो किसी का साय आपके पीछे लगा देते तो दोस्वों यह बात आपको गौर्ड करना चाहिए कि कौन सा व्यक्ति आपके शाथ है जो अक्षर व्यक्ति के पीछे वही लोग कुछ कारे करते हैं जो कि उनके आज पास हैं जो कुछ उनके शंपर्क में हैं तो आखिर आपको ने जुनकाल में कौन किस-किस लोग के शिर्बाश यह बहुत शारी चीजें हैं जिनकी आपको जरूत है जैसे और इन्हीं सब चीज को देखकर लोग आपसे बहुत ज्यादा जलते हैं जैसे पिछले समय में जब आपके पास कुछ भी नहीं था तो दोस्वों लोग कितना आपको नीचे गिराने का प्रयाश करत सभी बुभाद खर्धियो समय फटे लेकिन दोस्वों आज तो आपके पास बगलान के शिर्बाश्य बहुत कुछ है तो दोस्वों आज लोग के खानेक के से बजेंगे 200 बातों को कुछ में रखते हैं कि कोई से लोग ऐतना जलते हैं कौनकोन से लोग हो सकते हैं तो यह बात भी शांते होंगे टो लोगों तो से सतरक रहें कि यही जो की आपके ओपर साया चोड़े हैं यहीं बुरी आत्माई हैं जो कि आयोगी कुल नाटानों को भी देहि तो समय रहें आप इंसे केसे समझे कौनकोन इप आइक करें कोई दोस्तों बात करते हैं। और भी खतरनाग हो सकता है दोस्तों सबसे पहले आप अपने बचाव के लिए अपने जुनकाल में इन शवी बातों का ध्यान देना होगा जो दोस्तों हम आप श्रुप प्रभू हमसे यह गलती हुवी है आयं दा हमСТढ यह गलती नहीं होगी वही गलतीकों आपको प्रात्न करना है दोस्तों इसके प्राल्थ आपण हुष्ष्षय भी मंगना है कि अब हमारे जूनकाल शेरी परिशानियाद दूर करते हम अपने जूनकाल में जो भी दुष्मनों के कारक हर्मान जी माने जाते हैं तो दोस्तों अपको norma दुश्वनों का शर्मान होगा और शंकट से आपको बचाएंगे शंकट मोचन हनुमान जै दोस्टों इशकुपरायन दोस्टों मैं आपको बता दें कि अगर आपके घर में आपके परिवार में किशी के उपर बुरी लजर ज्यादा हो गई है तो दोस्तों उनके हाथ में काले धागे जरूर बांदें क्यों दोस्तों काला धागा बुरी नजरवालों के लिए बहुती कारगरशी दो होती है तो दोस्तों काला धागा उसके हाथ में मंगलवार या पर शनिवार की दिन बांद सकते हैं यह आपके लिए बहुत ज़्यदा महत्पुन उपाय होंगे इसको अगर आप दुश्मन से पचना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आयंदा आपके Jynकाल में अशे शत्रु आह इन ये शत्रु पेदा नहीं को पूजा पाट करना हुगा सब्सक्राइब को आप को तेल चणाने लिए गयाँ के जीए उनकान से दुष्मनों शे आप मुक्ती पाएंगे तो दोस्तों आप अपने जो उनकाल में इन शवी बातों के अध्यान रखें दोस्तों ये शवी बात आपके बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होंगी और शायद साथ दोस्तों हम आपको एक ऐसा सजिसन भी दे दें कि दोस्तों अ अपने जिम्काल में इन बातों ये जाता आपको आपको अपने जुनकाल में आपके भोलेपन को क्यों आपके राशी के बहुत रजातक हैं अपने भोलेपन की वज़र से ही दुष्मनों का शिकार हो जाते हैं और जलते जलते आपके उपर तांतर क्रियाएं भी करती हैं भूत पीछोड़ने लगते हैं तो दोस्तों कभी भी अपने कारें को उतना बखान ना करें जितना आ लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और शाया दोस्तों और इशिदी जनकारे के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद